हर्याना चुनाओ के नतीजे भले ही अप्रत्याशित रहे हों लेकिन नतीजों में सरकार बीजेपी की बनी है चुनाओ नतीजों पर कॉंग्रेस तो सवाल पहले से ही उठा रही है लेकिन सवाल अब बीजेपी के अंदर भी उठ रहे हैं और ये सवाल है कि सीम कौन पहले मान जा रहा था कि नायाव सिंग सैनी हर्याना के नए सीयम होंगी नायाव सिंग सैनी 12 अक्टूबर को शपत लेने वाले हैं इस बात की चर्चाई भी शुरू हो गई थी पंचकुला के परेट ग्राउंड में शपत के लिए तैयारियां भी शुरू हो चुकी थी भीड जुटान फट गई है क्या आप सिम पद्द को लेकर जो है हल्चल मची हुई है या फिर काहनी कुछ और है सिम पद्द के अलावा क्या डिप्टी सीएम की दाव notor और भाप नंचल नतीजे आया नतीजें पर बवाल मचा हुआ है Congress लगातार आरोप लगारही है कि ये बी जे पी की कारिस्तानी के बजह से आए है या बीजे पी ने झुनावायोग की मदद से आये है हर्याना चुनाओं के नतीजों पर सुरुवात से ही बवाल मचा हुआ है, सवालों के घेरे में है नतीज़े क्योंकि कॉंग्रेस जो है लगातार आरोप लगा रही है कि EVM में धान्दली हुई है, काउंटिंग सेंटर पर धान्दली हुई है, इसी वज़ा से जो नतीज़े आने चाहिए थे वो नहीं आये हैं, यहां तक कि कॉंग्रेस CM FACE को लेकर भी अंदर BJP के बगावत छिड़ती हुई नजर आ रही है और ये बगावत इतनी छिड़ गई है कि तारीक तै होने के बाद बदली जा रही है अब दावा किया जा रहा है कि पहले बार है अक्टूवर को शपत ग्रेंड होना था सब कुछ तैयारया हो चुकी थी परिवहन के लिए जो है लेटर भी लिखा जा चुका था लेकिन आखरी समय में बदल दिया गया और अब कहा जा रहा है कि शायद ये जो तारीक है शपत ग्रेंड है वो 15 अक्टूवर तक कभी भी हो सकता है मतलब अभी भी तारीक फाइनल नहीं है और ये अपने आप में बड़ी बात है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है कहां पर पेच फस रहा है तो ये भी काज़ आ सकता है कि बीजेपी भलेई हर्याना में जीत गई है बीजेपी ऊपर खाने पे खुश नजर आ दिया लेकिन अंदर खाने उसमें जीत ने बवाल मचा दिया है खलबली पैदा कर लेकिन अब सीम फेस को लेकर मंत्री मंडल को लेकर डिप्टी सीम फेस को लेकर तमाम सवाल जो है खड़े हो गए है और बीजेपी आलकामानात तय नहीं कर पा रहे हैं कि किसे मनाएं क्योंकि एक को मनाएंगे तो दूसरा रूट जाएगा और ये इस्तिती बहुत जादा जनक BJP के लिए बनी हुई है तो जैसे कि मैंने आपको कहा अब शपत ग्रेंट 15 अक्टूबर तक कभी भी हो सकता है शपत से पहले चंडीगड में BJP विधायक दल की एक मीटिंग बुलाई जाएगी और इस बैठक में दो केंद्री परवेक्षक शामिल होंगे ऐसी जानकारी आ रही है वहीं सैनी अभी दिल्ली में ही है जहां वो हर्याना चुनाव प्रवारी केंद्री मंत्री धर्मेंद प्रधान से उन्होंने मुलाकात की वैसे अभी CM पद को लेकर सैनी का नाम ही आगे चल रहा है यानि जानकार यह दावा कर रहे हैं कि CM फेस को लेकर कोई पेच नहीं फसा हुआ है CM पद को लेकर सैनी का नाम फाइनल है लेकिन दूसरे जो CM पद के दाविदार हैं वो अपना दावा लगाता ठोक रहे हैं और इसलिए ऐसा माना जा रहा है कि ऐसा ना हो जाए आकरी समय पर परची पर नाम लिख कर आ जाए और फिर परची किसकी निकले इस पर अब सवाल बना हुआ है आपको याद होगा 2023 में जब मध्यप्रदेश राजिस्तान और 36 गड़ में विधान सबाद चुना हुए थे उस समय परची बहुत सुर्खियों में रही थी क्योंकि परची पर लिखकर CM का नाम आता था और उसको लेकर बहुत जादा सुर् में आ गई है और यह सवाल खड़ा हो गया है कि परची में इस बार किसका नाम रहने वाला है तो वहीं अब एक और खबर निकल कर आ रही है कि शपत ग्रेंट से पहले डिप टी सीम और मंत्री पत के लिए लाबिंग शुरू हो चुकी है दावा किया जा रहा है कि यूपी क जाधा लोगों को साधने के लिए दो डिप्टी सीम यहाँ पर भी बनाये जाएंगे जैसे कि यूपी में बनाये गए क्योंकि यूपी में भी यही स्तिती बन रही थी कि सीम पत को लेकर कई दावेदार थे और ऐसी स्तिती में जब बीजीपी को कुछ नहीं सूजा तो दो डिप्टी सीम का ओप्शन रखा गया और लगातार दो कारेकाल में दोनों ही बार दो डिप्टी सीम वहाँ पर बनाये गए हैं और यही स्तितियां हर्याना में बनती हुई नजर आ रही है और इसलिए दावा किया जा रहा है कि लॉबिंग शुरू हो चुकी है वहीं आपक यहां राजस्तान और यूपी की तरश पर दो डिप्टी सीम बना सकती जैसे कि मैंने आपको बताया वहीं बात करें राजसवा सांसत कार्थ के शर्मा की तो उन्होंने भी दिल्ली में नायव सिंग सैनी से मुलाकात की है कालका सीट से उनकी मा शक्तिरानी शर्मा ने चुन या डिप्टी सीम के पत को लेकर खींश्तान अभी से शुरू हो गई है सीएम पत को लेकर एक बार को माना जा रहा है कि शायद आलकमान की पसंद पर महर लग जाएगी और आलकमान की जो पसंद है वो नायव सिंग सैनी है क्योंकि उन्ही के नेतरित में चुनाओ लड़ा हाला कि cm क्यों होगा इसका ऐलान बीजेपी की तरफ से पहले नहीं किया गया था बीजेपी हमेशा से कभी भी ऐसा नहीं करती है लेकिन क्योंकि नेत्रिट तो नायव सिंग सेनी का था इसलिए कहीं कहीं मान कर चला जा रहा है कि हो सकता है कि उनके नाम पर ही मोहर लग जाए लेकिन BJP के अभी तक की रंडीती को देख कर इसे मानना बहुत गलत होगा क्योंकि हो सकता है आखरी समय पर कुछ भी बदलाओ BJP अलगमान की तरफ से हो सकते हैं लेकिन ये सारा जो मामला है वो सुर्कियों में इसलिए आ गया सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि कुछ ही है दिन के अंदर लगातर दो लेटर लिखे गए एक पहला लेटर जो लिखा गया वो शपत ग्रेंड समारों के लिए बसें उपलब्द कराने की बारे में लिखा ग गया था और इसके कुछी समय बाद एक दूसरा लेटर फिर से जारी किया जाता है जिसमें ये लिखा गया है कि शपत समारों की डेट अभी पक्की नहीं है और इसकी वज़ा से ये सवाल उठ रहे हैं कि आखिर क्या दिक्कत है क्यों पहले नाम फाइनल हो गया डेट फाइ प्रिक नहीं है हर्याना में बीजेपी जीत कर तो भले ही आ गई है लेकिन अब उसके लिए चुनौती उसके खुद के नेता उसके खुद के कारिकरता और उसके खुद दिगजनेता जो है बन गये हैं वह तैह नहीं कर पा रही है कि किसकी बात को तवज्जो दे और किसकी हो सकता है कि जो नाराज नेता हैं बीजेपी के जो नाराज विधायक हैं बीजेपी के उन्होंने अगर नाराजगी अपनी उनकी इतनी बड़ी और उन्होंने अगर इंडिया के साथ हाथ मिला लिया तो ये सरकार भी गिड़ सकती इस तरह के डर से बीजेपी अभी जूज कि पार्टी प्रभारी धर्मिंद प्रधान के साथ मुलाकात हुई लेकिन अभी तक बीजेपी हाई कमान की तरफ से किसी के भी नाम का साफ साफ संकेत नहीं दिया गया है यालि ये देखकर तो कहा जा सकता है कि हर्याणा में डिप्टी सीम या फिर मंदल को लेकर पेज़ फसा हुआ है लेकिन वहीं जो दूसरे दिगजनेता है जो सीम पत को लेकर दावेदारी कर रहे हैं उसको देखकर ये कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं सीम को लेकर भी पेज़ हुआ है बीजेपी आलकमान के सामने एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा हो गया है कि किसको सीम बनाया जाए क्योंकि इधर जैसे ही चुनाओ के नतीजे आए भाजपा को बहुमत भी मिल गया और उसके तुनंत बाद गुरुग्राम से जो भाजपा सांसद है और केंद्री पाउंद्रजीत सिंग का एक बड़ा बयान आ गया उन्होंने पहले तो बिना नाम लिये जो है मनोहर लाल खटर पर निशाना साथ दिया और उसके बाद उन्होंने ये भी कह दिया कि क्योंकि अहीरवाल से सबसे ज़ादा सीट्स बीजेपी ने जीती है बीजेपी हर्याण में सरकार सिफ अहरबाल की वज़ा से ही बना पाईए तो जो सीएम होना चाहिए वो भी इधर से ही होना चाहिए यानि उन्होंने बिना कुछ का ये संके दे दिये कि वो सीएम बनना चाहते हैं इसके अलावा अनिलविच शुरुआत से ही दावेदारी पेश कर रहे थे लेकिन उसके लिए مشकिलों का अंबार जो है खड़ा हो गया है मुशकिलन और चुनौतियां उसके आगे बढ़ती जा रही है और इसलिए कहा जा रहा है कि बीजेपी आलका मन तै नहीं कर पा रहा है कि वो जो जीत हुई है उसके खुशी मनाए या फिर जो उसके सामने इतन झाल झाल